अभी तक हमने बात की कि हमने content लिखना है और content king है लेकिन content होना कितना चाहिए हमने पहले बात की कि आप unlimited content create कर सकते हैं मतलब कि आप unlimited post लिख सकते हैं आप pages बना सकते हैं आपको हटा कि जितने भी आपको keywords लगते हैं कि आपको Google में सर्च कर रहे हैं आप उनके गेंस आप लिखते चले जाएं ताकि Google जाद से जाद आपको index कर ले और जाए से जाद आपको उपर लेके आ सके लेकिन हर page पे content कितना होना चाहिए यह ऐसा सवाल है जो अक्सर लोग confused रहते हैं कि उनको समझ नहीं आती ही कि कितना लिखे हैं नौमी लोग 10 लाइनों को या एक paragraph को content समझते हैं वो content तो है लेकिन कितना content चाहिए Google को ताकि वो rank कर सके यह एक सवाल है So हम इस वीडियो में यही discuss करेंगे कि for example अगर आपने एक page लिखा है तो कम असकम कोशिश यह करें कि उसके उपर 500 words लिखें 500 एक minimum limit इसलिए suggest की जाती है कि गूगल में अगर गूगल ने index करना है आपका page crawl करना है उसमें इतना उसमें कमसकम content हो कि गूगल उसमें कुछ अखस कर सके कुछ उसमें से understand कर सके कि आपका page किस बारे में है कम content होगा गूगल को यह समझनी आएगी कि आपने उसमें क्या बात की है इसलिए अगर content कम होगा उसमें आप ज्यादा keywords भी यूज नहीं कर सकेंगे और उसमें फिर आप synonyms भी यूज नहीं कर सकेंगे तो अगर आपने density भी 2-3% रखनी है तो आपको इतना content चाहिए कि आप उसमें 2-4 दफ़ा का अपना keyword repeat भी कर सकें तो make sure यह करें कि length हमेशा कमस कम 500 रखें ज्यादा से ज्यादा कोई limit नहीं है लेकिन इतनी ज्यादा भी नहीं हो कि एक page एक book बन जाए तो आपने हमेशा अपने topic के साथ justification करनी है कि आपका topic क्या है और उसके against आपने क्या लिखा है अगर आपका topic डिमांड करता है कि लंबा content लिखा जाए तो उसके अपर लंबा content लिखना जरूरी है क्योंकि पढ़ने वाले को अगर एक चीज़ पढ़ने आया है लेकिन जब वो पढ़ना शुरू करता है और एकदम से खतम हो जाए तो फाइदा नहीं है तो आपने यह जरूर मेक शूर करना है कि content की जो डिमांड है उसको पूरा करें लेकिन अगर आपको थोड़ा से थोड़ा में लिखना है तो कोशिश यह करें कि 500 words लाजमी लिखें इससे आपकी SEO बहुत बेतर हो जाएगी और आपकी rankings आपके competitors से उपर जाएगी क्योंकि machine learning Google की इस तरह से काम करती है तो आपके content को देखकर फिर यह decide करती है कि आपने किन keywords के आपर rank करना है तो अगर आपका content ही नहीं होगा या अगर बहुत कम होगा उसमे words भी ज्यादा नहीं होगे जब words ज्यादा नहीं होगे Google rank भी नहीं कर सकेगा so length बहुत matter करती है content की अगर आपने content लिखना है तो कमस कम 500 लेकिन अगर जाद से जादा लिखना है तो आप 5000 तक भी जा सकती है make sure यह करें कि लोग boring ना हो जाएं और उसको यह है कि properly consume कर सकें ताके वो उतना content हो जितना content required है